दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों FIRST GRADE का एग्ज़ाम हो गया, बहुत सारे लोगों ने आपको आंसर कीज़ बता दी। आपको जो उचित लगती है वो आंसर की आप मान लीजिए और समय ख़राब मत कीजिए। अब प्रत्येक मिनट ख़राब करना आपके लिए नुकसानदेह आगे साबित हो सकता है। तो आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे अब क्या करना है अपने को। तो FIRST GRADE 2022 से सबसे पहले तो आगे बढ़ना आपको। जो एग्ज़ाम आपका हो गया, जो एग्ज़ाम समाप्त हो गया, आरपीएससी ने एग्ज़ाम ले लिया, आपकी कॉपीज जो है आरपीएससी पहुँच चुकी है। अब बार बार एक ही विषय पे आप चर्चा करोगे तो उसमें मानसिक तनाव व अवसाद उत्पन्न होगा, जो न तो आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, न आगे जो तैयारी कर रहे हो उसके लिए अच्छा है। जो एग्ज़ाम हुआ है उसको आप भाग्य के भरोसे छोड़ दीजिए, क्योंकि आपका भाग्य बंद हो चुका है उस कॉपी, उस ओ एम आर सीट में। बार बार उत्तर कुंजी की बात कर रहे हो या परिणाम की बात कर रहे हो या कट ऑफ की बात कर रहे हो, तो ये सब आरपीएससी पे छोड़ दीजिए आप। आंसर की आएगी फाइनली। हालाँकि आरपीएससी इतना जल्दी आंसर की निकालती नहीं है, लेकिन इस बार क्योंकि अगला साल चुनावी है और सरकार का भी फोकस है और सुनने में आ रहा है कि हो सकता है नई भर्ती आ जाए, अभी श्योर नहीं है, लेकिन उस वजह से हो सकता है कि आंसर की बहुत जल्द दो तीन चार पाँच दिन के अंदर या अगले हफ्ते तक आंसर की जारी हो जाए। और परिणाम भी आंसर की जारी होने के बाद ज़्यादा समय लगता नहीं है। आपको आंसर की जारी करेगी आरपीएससी, उस पर आपत्ति मांगेगी, उसका पाँच सात दिन का समय देती है। उस आपत्ति दर्ज करने के बाद वो फाइनल आंसर की है, उसके अनुसार रिजल्ट जारी हो जाता है। तो ये चीज़ें अब आप आरपीएससी पे छोड़ दो। उसके बाद क्या करना है, देखो जो राजकीय सेवा में है, जो भी टीचर्स है तृतीय श्रेणी या द्वितीय श्रेणी, वो तो राजस्थान की शिक्षा के बढ़ते कदम में लग चुके हैं, उनके पास तो वैसे भी समय नहीं है। अब जो राजकीय टीचर है वो अपनी रूटीन लाइफ में आने के बाद वो इन चीज़ों से निकल चुका है, उसको ज़्यादा अब समय नहीं मिल रहा है कि वो उत्तर कुंजी का या आरपीएससी के रिजल्ट का सोचे, क्योंकि डिपार्टमेंटल काम जो है वो बहुत हो गए हैं, जिसकी वजह से वो अपनी सही जोन में वापस चले गए हैं। लेकिन जो व्यक्ति बेरोजगार है, जिसके पास रोजगार नहीं है, जिसने बिना रोजगार के FIRST GRADE दिया था, उसको अब दो भर्ती है, सेकंड ग्रेड और first third grade. Second grade का एग्ज़ाम दिसंबर में है और थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम जो है वो आपके फरवरी के अंदर है, चार पाँच फरवरी को। तो आप दोनों में से एक भर्ती का चयन कीजिए और जो भर्ती आपको उचित लगती है उसकी आप प्रॉपर तैयारी कीजिए। अब ये समय नहीं है कि बस एक, एक महीना हो गया, करीब करीब ग्यारह जो अक्टूबर से एग्ज़ाम हुआ था, चार पाँच तारीख हो चुकी है। तो पाँच तारीख आज है तो आपके लगभग लगभग पच्चीस दिन एग्ज़ाम को हो चुके हैं। तो ये पच्चीस दिन का समय तो हमने निकाल दिया है। उसके हिसाब से जैसे हिंदी वालों के पंद्रह तारीख को एक महीना हो जाएगा। तो अब समय जो है ख़राब नहीं किया जाए। एक वैकेंसी चाहे वो सेकंड ग्रेड हो या थर्ड ग्रेड हो, उसको चिन्हित कर लीजिए। जो संस्कृत डिपार्टमेंट की तैयारी कर रहे हैं उनको तो एक भी दिन खराब नहीं करना चाहिए था और अभी भी कुछ ही नहीं हुआ, अभी भी समय ख़राब मत करो। फॉर्म वगैरह भी कम ही है, उसके अंदर तिरपन हज़ार कुल फॉर्म आए हुए हैं। तो जो संस्कृत डिपार्टमेंट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी अभी समय है। उसका पेपर जो है पंद्रह नवंबर से शुरू होगा, तो अभी दस दिन का समय है, तो आप उसकी भी तैयारी कीजिए और एक भर्ती का कम से कम चुनाव कीजिए। ये चर्चा हमने कर ली, तैयारी आरंभ करें। तो तैयारी आपको आज से अभी से शुरू करनी है, एक भी मिनट को ख़राब नहीं करना, क्योंकि आपके प्रत्येक मिनट में कोई आपसे आगे निकल रहा है। आप जो एक भी मिनट ख़राब कर रहे हो तो प्रत्येक मिनट में कोई व्यक्ति आपसे आगे निकल रहा है। इसलिए कंपटीशन की दुनिया के अंदर आने के रास्ते हैं, जाने के नहीं है। जब तक सफलता नहीं मिले तब तक प्रयास करते रहो। तो तैयारी जो है आप रीट या जो भी आपकी तैयारी है वो प्रारंभ कर दीजिए। REET in the sense third grade की या सेकंड ग्रेड की, जो भी आपको उचित लगे। और एक बात उसमें ये देखना कि जो तैयारी आप कर सकते हो इस दौरान, जो आपकी क्षमताओं के अंदर है, जिस जिसको करने में आपको कॉन्फिडेंस हो कि यार ये मैं कर सकता हूँ, वही तैयारी आरंभ करें, किसी की देखा देखी नहीं करें। बार बार FIRST GRADE 2000 देखने से बचे। देखो अगर आप बार बार FIRST GRADE वाली चीज़ें देखोगे, हज़ारों यूट्यूब पे है, अलग अलग कोचिंग वालों के अलग अलग ऐप है, हर व्यक्ति आपको अलग बात कहेगा। हो सकता है मैं अलग कहूँ, कोई और अलग कहे। तो बार बार वो चीज़ें देखने से मानसिक तनाव के अलावा कुछ भी पैदा होना नहीं है। चीज़ें जो है आरपीएससी के भरोसे छोड़ दो, आरपीएससी के आंसर की के भरोसे छोड़ दो। सारी चीज़ें जो फाइनल चीज़ें हैं वो आरपीएससी वाली ही मान्य होगी। इसलिए FIRST GRADE 2022 से जब तक आप आगे नहीं बढ़ोगे तब तक आप आगे की तैयारी नहीं कर पाओगे। इसलिए बार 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 वही चीज़ें देखना, वही चीज़ें देखने से क्या है कि मानसिक स्थिति अनुकूल नहीं रहती आगे की भर्तियों के लिए। इसलिए बार बार इस चीज़ों को मत देखो। वीडियोस जो है रोज़ ही आ रहे हैं, इसलिए इन वीडियो पे आप ज़्यादा समय ख़राब नहीं करो। आपका भाग्य जो है ओ एम आर सीट में बंद हो चुका है। मैंने पहले ही कह दिया आपका जो भाग्य है ओ एम आर सीट में बंद हो चुका है। अब आप बार बार वीडियो देखोगे तो भी कुछ होना नहीं है, और बार बार ज़्यादा सोचोगे तो भी कुछ होना नहीं। जो भी आपका भाग्य है वो ओ एम आर सीट में बंद है। समय बचाएँ, समय की कीमत को समझें। आपके द्वारा समाप्त या बर्बाद किया गया प्रत्येक मिनट जब आप एग्ज़ाम हॉल में एग्ज़ाम दोगे उस समय आपको परेशान करेगा, और उस टाइम आप सोचोगे काश मैं थोड़ा सा पढ़ लेता। तो ऐसी चीज़ें नहीं करें, मेरा आपसे निवेदन है। और ये जो भर्ती है अब दो, सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड, इसमें से एक भर्ती की तैयारी करें। आगे की वीडियो वीडियो तक धन्यवाद।